ओम श्यांती, सोला सितंबर दोहजार चोबिस के इश्वर ये महवाक्या, पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स, बाबा ने कहा, अभी तुम ग्यान सागर में ग्यान सनान करने से स्वर्ग के परियां और परिजादे बन रहे हूँ, जो बाब सदा प्योर है, मुसाफिर तुमको भी ऐसा गोरा बनाने के लिए सांवरेतन में प्रवेश करते हैं, अभी तुम नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार ऐसा बन रहे हो, क्योंकि यह पढ़ाई हैं और पढ़ाई में सब एक रस नहीं होते, जो इस पढ़ाई में सबसे अच्छा होगा, व यहां सारा मदार है पवित्रता पर, पवित्रबन तुम्हे औरों की भी सर्विस करनी हैं, जो गटर में पड़े हैं, उन्हों को निकालना है, यहां विशे वेतरनी नदी में अप्रम पार दुख हैं, अब तुम्हे तो अप्रम पार सुखों में चलना है, तो कितनी खुश रहनी चाहिए और साथ में खबरदार भी रहना चाहिए तुम्हें पढ़ाई पर बहुत अटेंशन रखना है स्वियम गौड फादर तुमको पढ़ाते हैं तो एक रोज भी इस पढ़ाई को मिस नहीं करना और लास्ट में बाबा ने कहा जब तुम बच्चे ग्यान और करते रहेंगे तुम्हारी मनुष्य को देवता बनाने की होबी आदत बन जाएगी और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से मुडली का सार मीठे बच्चे यह वंडर्फुल सत्संग है जहां तुम्हें जीते जी मरना सिखलाया जाता है जीते जी मरने वाले ही हंस बन प्रश्न तुम बच्चों को अभी कौन सी एक फिकरात है उत्तर हमें विनाश के पहले संपन बनना है जो बच्चे ग्यान और योग में मजबूत होते जाते हैं उन्हें मनुष्य को देवता बनाने की होबी आदत होती जाती हैं वे सर्विस के बिना रह नहीं सकते हैं जिन की तरह भागते रहेंगे सर्विस के साथ साथ स्व्यम को भी संपन बनाने की चिन्ता होगी ओम शांती रुहानी बाप बैठ रुहानी बच्चों को समझाते हैं रुहु अब साकार में हैं और फिर प्रजापिता ब्रह्मा की संतान हैं क्योंकि अडोप्ट किये हुए हैं त बच्चों को बापने समझाया हैं असल में तुम आत्माई भाई-भाई हो अब नई स्रिश्टी होती हैं तो पहले-पहले ब्रह्मन चोटी चाहिए तुम शुद्र थे अभी ट्रांसफर हुए हो ब्रह्मन भी तो जरूर चाहिए प्रजापिता ब्रह्मा का नाम तो बाला ह इस हिसाब से तुम समझते हो, हम सब बच्चे भाई बहन ठहरे। जो भी अपने को ब्रह्मा कुमार कुमारी कहलाते हैं, वे जरूर भाई बहन ठहरे। सभी प्रजापिता ब्रह्मा की संतान हैं, तो भाई बहन जरूर होना चाहिए, यह समझाना है बे समझों को, बे समझ भी हैं और फिर ब्लाइंड फेत भी हैं, जिनकी पूजा करते हैं, फेत रखते हैं, यह फलाना हैं, प्रंतु उसे जानते कुछ भी नहीं, लक्ष्मि नार कई भी मनुष्य नहरुवादी को जानते हैं, तो उन्हों की हिस्ट्री जोग्राफी का भी सब पता हैं, अगर बायोग्राफी को नहीं जानते तो वह क्या काम का, पूजा करते हैं, प्रंतु उनकी जीवन कहानी को नहीं जानते, मनुष्यों की जीवन कहानी को तो जानते ह प्रंतु जो बड़े पास्ट हो गए हैं उनकी एक की भी जीवन कहानी को नहीं जानते शिव के कितने धेर पुजारी हैं पूजा करते हैं फिर मुख से कह देते वह तो पत्थर भितर में हैं कनकन में हैं क्या यह जीवन कहानी ठहरी यह तो अकल की बात नहीं हुई अपने को भी पतित कहते हैं पतित अक्षर कितना फिट हैं पतित माना विकारी तुम समझा सकते हो कि हम ब्रह्मा कुमार कुमारी क्यों कहलाते हैं? क्योंकि ब्रह्मा की आुलाद हैं और अडोप्टेड हैं. हम कुख वन्षावली नहीं, मुख वन्षावली हैं. ब्राह्मन ब्राह्मनिया तो भाई बेहन ठहरे न तो उनकी आपस में क्रिमिनल आई हो न सके खराब ख्यालात मुख्ये हैं ही काम के तुम कहते हो हम प्रजापिता ब्रह्मा की संतान भाई बेहन बनते हैं तुम समझ से हो हम सब हैं शिव बाबा की संतान भाई भाई यह भी पक्का है, दुनिया को कुछ भी पता नहीं, ऐसे ही सर्फ कह देते हैं, तुम समझा सकते हो, सभी आत्माओं का बाप वह एक है, उनको सब पुकारते हैं, तुमने चित्र भी दिखाया है, बड़े बड़े धर्म वाले भी इस निराकार बाप को मानते हैं, वह है निरा साकार आत्माओं का बाप और फिर साकार में सभी का बाप प्रजापिता ब्रह्मा हैं, जिन से फिर वृधी को पाते रहते हैं, जाड बढ़ता जाता हैं, भिन भिन धर्मों में आते जाते हैं, आत्मा तो इस शरीर से न्यारी हैं, शरीर को देख कर कहते हैं, यह अमेरिकन ह यह फलाना है, आत्मा को तो नहीं कहते, आत्माई सब शान्ती धाम में रहती हैं, वहां से आती हैं पार्ट भजाने, तुम कोई भी धर्म वाले को सुनाओ, पुनरजनम तो सब लेते हैं, और उपर से भी नई आत्माई आती रहती हैं, तो बाप समझाते हैं, तुम भी मनुष्य को ही तो सृष्टी के आदी मध्यंत का मालूम होना चाहिए, कि यह सृष्टी चक्र कैसे घूमता है, इनका रच्यता कौन है, कितना समेन के फिरने में लगता है, यह तुम ही जानते हो, देवता हैं नहीं जानते, मनुष्य ही जानकर फिर देवता बनते हैं, मनु बीज रूप बाप के बीज रूप बच्चे हैं। जैसे बाप इस उल्टे वरिक्ष को जानते हैं, वैसे हम भी जान गए हैं। तुमको इंद्र सभा भी कहते हैं। इंद्र कोई वह पानी की बढ़सात नहीं बढ़साते हैं। इंद्र सभा कहा जाता हैं। परियां भी तुमको बनना हैं। अनेक प्रकार की परियां गाई हुई हैं। कोई बच्चे अच्छे शोबवान होते हैं। तो कहते हैं न यह तो जैसे परी हैं, पाउडर आदी लगा कर सुन्दर परी बन जाते हैं, सत्यूग में तुम बनते हो परियां परी जाते, अभी तुम ग्यान सागर में ग्यान सनान करने से परियां देवी देवता बन जाते हो, तुम जानते हो हम क्या से क्या बन रहे हैं, जो सदा प्योर बाप ह सदा खूब सूरत है वह मुसाफिर तुमको ऐसा बनाने के लिए सावरेतन में प्रवेश करते हैं अब गोरा कौन बनावे बाबा को बनाना पड़ेना सृष्टी का चक्र तो फिरना है अब तुमको गोरा बनना है पढ़ाने वाला ग्यान सागर एक ही बाप है ग्यान का सागर प्रेम का सागर है उस बाप की जो महिमा गाई जाती है वह लोकिक बाप की थोड़े ही हो सकती है बेहद के बाप की ही महिमा है उनको ही सब पुकारते हैं कि हमको ऐसी महिमा वाला आकर बनाओ अभी तुम बन रहे हो ना नंबरवार पुरुशार्थनुसार पढ़ाई में प्रूर बनना है कोई फिर अच्छी रिती पढ़ते हैं कोई कम जो पढ़ाई में सबसे अच्छा होगा तो दूसरों को भी पढ़ा सकेंगे तुम समझ सकते हो इतने कॉलेज निकलते रहते हैं बाबा भी कहते हैं कॉलेज ऐसा बनाओ जो कोई भी समझ सके कि इस कॉलेज मे रचता और रचना के आदी मध्यंत का नौलिज मिलता है बाप भारत में ही आते हैं तो भारत में ही कॉलेज खुलते रहते हैं आगे चल विदेश में भी खुलते जाएंगे बहुत कॉलेज युनिवर्सिटी चाहिए ना जहां बहुत आकर पढ़ेंगे फिर जब पढ़ाई पूरी होगी तो देवी देवता धर्म में सब ट्रांस्फर हो जाएंगे अर्थात मनुष्य से देवता बन जाएंगे तुम मनुष्य से देवता बनते हो ना गायन भी है मनुष्य से देवता की ये करत नलागी वार यहां यह है मनुष्यों की दुनिया वह है देवताओं की दुनिया देवताओं और मनुष्य में रात दिन का फर्क है दिन में हैं देवताएं रात में हैं मनुष्य सब भक्त ही भक्त हैं पुजारी हैं अभी तुम पुजारी से पुज्य बनते हो सत्युग में शासर भक्तियादी का नाम नहीं होता है वहां है सब देवता मनुष्य होते हैं भक्त मनुष्य ही फिर देवता बनते हैं वह है दैवी दुनिया इसको कहा जाता है आसुरी दुनिया राम राज्य और रावन राज्य आगे तुम्हारी बुद्धी में ये है थोड़े ही था कि रावन राज्ये किसको कहा जाता है रावन कब आया कुछ भी पता नहीं था कहते हैं लंका समुद्र में डूब गई ऐसे ही फिर दुद्वारी का के लिए भी कहते हैं अभी तुम जानते हो ये सारी लंका डूबने की है, सारी दुनिया भी बेहद की लंका है, ये सब डूब जाएगी, पानी आ जाएगा, बाकि स्वर्ग कोई डूबता थोड़े ही है, कितना अथा धन था, बाप ने समझाया है, एक ही सोमनात मंदिर को मुसल्मानों ने कितना लूटा, अभी देखो कुछ नहीं रहा है, भारत में कितना अथा धन था, भारत को ही स्वर्ग कहा जाता है, अभी स्वर्ग कहेंगे, अभी तो नर्क है, फिर स्वर्ग बनेगा, स्वर्ग कौन नर्क कौन बनाते हैं, ये अभी तुम जान गए हो, रावन राज्ये कितना स अभी तुम पढ़ रहे हो, यह पढ़ाई और कोई की बुद्धी में नहीं है, वह तो है ही रावन राज्ये में, राम राज्ये होता है सत्युग में, बाप कहते हैं, हम तुमको लायक बनाते हैं, फिर तुम नालायक बन जाते हो, नालायक क्यों कहते हैं, क्योंकि पतित बन देवताओं के लायकी की महिमा और अपनी नालायकी की महिमा गाते हो। अर्थ समझ से है ना भाई बेहन बिगर पवित्रता कहां से आये सारा मदार पवित्रता पर ही हैं बाप आते भी हैं मगद देश में जो की बहुत गिरा हुआ देश हैं बहुत पतित हैं खान पान भी गंदा हैं बाप कहते हैं, मैं बहुत जनमों के अंत वाले शरीर में ही प्रवेश करता हूँ, यही 84 जनम लेते हैं, last so first, first so last, मिसाल तो एक का बताएंगे न, तुम्हारी डानेस्टी बनने वाली है, जितना अच्छी रिती समझ से जाएंगे, फिर तो तुम्हारे पास बहुत आएंगे अभी यह बहुत छोटा जाड़ है, तुफान भी बहुत लगते हैं, सत्युग में तुफानों की बात ही नहीं, उपर से नई नई आत्माई आती रहती हैं, यहां तुफान लगते ही गिर पड़ते हैं, वहां तो माया का तुफान होता ही नहीं, यहां तो बैठे बैठे मर जाते हैं और फिर तुम्हारी माया के साथ युद्ध है तो वह भी हैरान करती हैं सत्युक में यह नहीं होगा दूसरे कोई धर्म में ऐसी बात होती नहीं रावन राज्ये और राम राज्ये को कोई समझ से ही नहीं है भले सत्संग में जाते हैं वहां मरने जीने की बात नहीं होती यहां तो बच्ची अडोप्ट होते हैं कहते हैं हम शुबाबा की बच्चे हैं उनसे वर्सा लेते हैं लेते लेते फिर गिर पड़ते हैं तो वर्सा भी खलास हंस से बदल कर बगुला बन जाते हैं फिर भी बाप रहम दिल हैं तो समझाते रहते हैं कोई फिर से चड़ जाते हैं जो थमे स्थिर रहते हैं उनको कहेंगे महवीर हनुमान तुम हो महवीर महवीर नी नंबरवार तो हैं ही सबसे पहलवान को महवीर कहा जाता है आदी देव को भी महवीर कहते हैं जिससे ही यह महवीर पैदा होते हैं जो विश्व पर राज्य करते हैं नंबर वार पुरुशार्थ अनुसार रावन पर विजे पाने के लिए पुरुशार्थ करते रहते हैं रावन तो हैं पांच विकार यह तो समझ की बात है अभी तुम्हारी बुद्धी का ताला बाप खोलते हैं फिर ताला एकदम बंद हो जाता है, यहां भी ऐसे हैं, जिनका ताला खुलता है, तो वहें जाकर सर्विस करते हैं, बाप कहते हैं जाकर सर्विस करो, गटर में जो पड़े हैं उनको निकालो, ऐसे नहीं कि तुम भी गटर में गिरो, तुम बाहर निकल औरों को भी निकालो, विश्य वैतर्नी नदी में अप्रमपार दुख है अभी अप्रमपार सुखों में चलना है जो अप्रमपार सुख देते है उनकी महिमा गाई जाती है रावन जो दुख देते हैं उनकी महिमा क्या होगी रावन को कहा जाता है असुर बाप कहते हैं तुम रावन राज्ये में थे अभी अपार सुख पाने के लिए तुम यहां आये हो तुमको कितने अपार सुख मिलते हैं खुशी कितनी रहनी चाहिए और खबरदार भी रहना चाहिए पोजिशन तो नमबरवार होती है हर एक एक्टर का पोजिशन अलग है सब में तो इश्वर हो न सके बाप हर बात बैट समझाते है तुम बाप को और रचना की आदी मध्यंत को जान जाते हो नमबरवार परुशार्थनुसार नमबरवार पढ़ाई पर ही माक्स होती है यह है बेहद की पढ़ाई इसमें बच्चों का बहुत अटेंशन होना चाहिए पढ़ाई एक रोज भी मिस ना हो हम हैं स्टूडेंट गौड फादर पढ़ाते हैं वह नशा बच्चों को चड़ा रहना चाहिए भगवानु आज सिर्फ उन्होंने नाम बदल कर श्रिक्रिष्न का नाम डाल दिया है भूल से श्रिक्रिष्न भगवानु आज समझ लिया है क्योंकि श्रिक्रिष्न हुआ नेक्स्ट टू गौड स्वर्ग जो बाप सापन करते हैं उसमें नंबर वन यह है ना यह ग्यान अभी तुमको मिला है नंबर वार पुरशारत अनुसार अपना भी कल्यान करते हैं और दूसरों का भी कल्यान करते रहते हैं उनको सर्विस बिगर कभी सुख नहीं आएगा तुम बच्चे योग और ग्यान में मजबूत हो जाएंगे, तो काम ऐसे करेंगे जैसे जिन, मनुष्य को देवता बनाने की होबी आदत लग जाएगी, मौत के पहले ही पास होना है, सर्विस बहुत करनी है, पीछे तो लड़ाई लगेगी, नेचुरल केलेमिटीज भी आए अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मौर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्से, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्से, नमस्से, गुड मौर्निंग, धार्ना के ल लास्ट सो फर्स्ट जाने के लिए महावीर बन पुरुशार्थ करना है। गंभीरता के गुण दवारा, फुल माक्स जमा करने वले गंभीरता की देवी व देवता भव। तो आधा खत्म हो जाता है, आधा ही जमा होता है और जो गंभीर होता है उसका फुल जमा होता है। इसलिए गंभीरता की देवी व देवता बनो और अपनी फुल माक्स इकठी करो। वर्नन करने से माक्स कम हो जाएंगी। स्लोगन बिंदू रूप में स्थित रहो तो समस्याओं को सकिंड में बिंदू लगा सकेंगी। ओम शान्ती। कई बार ब्राह्मन बच्चे पूछते हैं कि संगम्युक कब तक चलेगा। स्वरग कब आएगा। विनाश की डेट भी पूछते रहते हैं। तो इसके जवाब में बाबा ने क्या कहा आईए सुनते हैं आज के अव्यक्त ज्यानमोती में। अव्यक्त